नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका the GS platform YouTube channel में। तो देखिए, यहाँ पर आज आपके लिए सामान्य अध्ययन का एक Mock Test लेकर आया हूँ। तो आप यहाँ पर अपने प्रश्नों को देखिए किस तरह से आप कितने कर पाते हैं, तो वीडियो में कमेंट करके भी बताएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि आप हमारे इस चैनल GS Platform को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ इस बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए जिससे कि आपको नई वीडियो मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो इस वीडियो में Mock Test है, Mock Test में जिस तरह से प्रश्न पूछे जाएंगे उसी तरह से आपको उत्तर भी देने हैं। तो देखिए, यहाँ पर पहला क्वेश्चन आपका है कि एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम अपंग महिला का नाम क्या है। तो बताइए यहाँ पर क्या हो सकता है। अगर आपको आता है तो इसको आप काउंट करेंगे अपने स्कोर में, अगर नहीं आता है तो इसको छोड़ देंगे। हम आपको आंसर बताते हैं। इसका आंसर है अरुणिमा सिंह। देखिए, जो भारत पर, भारत की तरफ से एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम अपंग महिला का नाम अरुणिमा सिंह है। ठीक है, तो ये आपका क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट हुआ। एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला का नाम अरुणिमा सिंह। दूसरा आपका क्वेश्चन है, शांति निकेतन की स्थापना किसने की थी? तो अगर आपको पता है कि शांति निकेतन की स्थापना किसने की थी तो आप समझ गए होंगे, लेकिन आपको अगर नहीं पता है तो मैं आपको बताता हूँ। शांति निकेतन की स्थापना रविंद्रनाथ टैगोर जी ने की थी और जो कि उन्होंने बंगाल में की थी, पश्चिम बंगाल में शांति निकेतन की स्थापना की थी। तो ये आपका दूसरा क्वेश्चन है। तो उम्मीद है कि आपको ये क्वेश्चन आ गए, आ रहा होगा पहले से ही। अगला क्वेश्चन आपके लिए है, तो देखिए अंत में काउंट करके आप जरूर बताना कि कितने आपके क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं, कितने आपके सही निकले हैं जो आप पहले से जानते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंग्लैंड के पीएम के निवास का नाम क्या है? देखिए, इंग्लैंड के जो प्रधानमंत्री होते हैं उन वो जहाँ पर भी रहते हैं उनके रहने वाली जगह का नाम क्या है, तो बताइए इसका क्या नाम है। जैसे भारत में राष्ट्रपति कहाँ रहते हैं, संसद भ-, और राष्ट्रपति भवन में रहते हैं। तो ये इसी प्रकार से इंग्लैंड के पीएम का निवास का क्या नाम है, तो अगर आपको पता है तो इसको आप काउंट करेंगे अपने स्कोर में, अदरवाइज इग्नोर करेंगे। तो देखिए इनका आंसर है टेन डाउनिंग स्ट्रीट, यानी दस डाउनिंग स्ट्रीट इसका नाम है, इंग्लैंड के पीएम के निवास का नाम। ठीक है, चौथा क्वेश्चन आपके लिए आ रहा है, भारत का प्रथम नगर निगम कहाँ बना था? तो आपको ये बताना है कि भारत का जो प्रथम नगर निगम है वो कहाँ बना था। अगर आपको पता है तो प्लीज़ बताइए, कमेंट कीजिए। अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको बता रहा हूँ, भारत का प्रथम नगर निगम मद्रास में बना था। ठीक है, नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, पांचवा आपके लिए क्वेश्चन है, वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र संघ की अधिकृत भाषाओं की संख्या कितनी है? तो अगर आपको पता है तो आप बता सकते हैं, अदरवाइज मैं आपको बता रहा हूँ। तो देखिए इनका आंसर छः है, सिक्स, यानी कि संयुक्त राष्ट्र संघ में अधिकृत भाषाओं की संख्या छः है। अगला क्वेश्चन आपके लिए, सर्वप्रथम राष्ट्रगान कब और कहाँ गाया गया? तो अगर आपको पता है इसका आंसर तो आप इस पर जो है इसको काउंट करेंगे और देखिए यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देने योग्य ये भी है कि आप इसी तरह से आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे और आंसर भी आप इसी तरह से वन वर्ड में लिखेंगे। देखिए जिस तरह से यहाँ पर वन वर्ड में आंसर लिखे हुए हैं, इसी तरह से आप आंसर लिखेंगे एग्जामिनेशन में भी। तो देखिए राष्ट्रगान सर्वप्रथम सन 1911 में गाया गया था, 27 दिसंबर 1911 को कलकत्ता अधिवेशन में, जो कि कांग्रेस का अधिवेशन था, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए सातवां क्वेश्चन है, भारत में नेशनल कैडेट कोर यानी एनसीसी की स्थापना कब हुई थी? तो देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए कि भारत में एनसी की एनसीसी की स्थापना कब की गई थी। देखिए ये आपका क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो अगर आपको इस क्वेश्चन का आंसर मालूम है तो इसको आप अपने स्कोर में काउंट करेंगे। तो देखिए इसका आंसर है सन 1961 में इसकी स्थापना की गई थी, सन उन्नीस सौ इकसठ, नाइनटीन सिक्सटी वन में इसकी स्थापना हुई थी। आठवां क्वेश्चन आपके लिए है, my journey transforming dreams into action, मतलब मेरी जो यात्रा है जिसमें जो मैंने सपने देखे थे वो एक्शन मतलब वो कार में बदल गई, इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो अगर आपको पता है तो अच्छी बात है, बहुत ही अच्छी बात है, अगर नहीं पता है तो आप आंसर देंगे। तो देखिए इसका आंसर है doctor A P A P J Abdul Kalam इसके लेखक हैं। तो इसका देखिए आंसर आ चुका है आठवां। नाइन्थ क्वेश्चन आपके लिए आ रहा है, इसरो का पूरा नाम बताइए। देखिए इसरो क्या है, एक भारतीय अंतरिक्ष एजेंसी है जो भारत से यहाँ से उपग्रह भी छोड़े जाते हैं। तो इसरो का पूरा नाम क्या है? तो देखो आई से होता है इंडियन, एस से स्पेस, are से रिसर्च और ओ से ऑर्गेनाइजेशन। तो देखिए इसका पूरा नाम हो गया इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, इसका पूरा नाम है। अंतिम आपके लिए क्वेश्चन है, विजय घाट किसका समाधि स्थल है, यानी विजय घाट पर किसकी समाधि बनी हुई है? तो देखिए अंतिम क्वेश्चन है, अगर आपको आता है तो अच्छी बात है। इसका देखो आंसर है लाल बहादुर शास्त्री। तो देखिए इस तरह से यहाँ पर 10 क्वेश्चन कंप्लीट हुए और सभी के क्वेश्चन के आंसर आपको इसी तरह से ही एग्जाम में भी देने हैं, ठीक है। और मॉडल पेपर जो एग्जामिनेशन का है जो जल्द ही आपको मिल जाएगा, जो ही पीएनपी जारी करेगा तब इस चीज़ की और भी क्लियरेंस हो जाएगी कि आपको आंसर किस तरह से देने हैं। लेकिन जनरली इस तरह से आप देंगे तो भी कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। तो 10 क्वेश्चन मैंने आपको बताए, मीडियम लेवल के क्वेश्चन थे, कुछ ठीक ठाक स्तर के भी थे। तो आप कमेंट करके बताइए कि आपने 10 में कितने सही किए। तो यहाँ पर जिस तरह से देखिए यहाँ पर मैंने एक साइन भी बनाया है कि 10 में आपको कितने मिले, तो आप कमेंट करके बताइए कि आपके कितने क्वेश्चन सही हैं, कितने आंसर आपके सही हैं। तो देखिए ये था आपका पहला Mock Test सामान्य अध्ययन के लिए। तो वीडियो में कमेंट जरूर करिए कि आपको ये Mock Test कैसा लगा, क्या आज आपके लिए और भी Mock Test बनाए जाएं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।